संपत्ति को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। संपत्ति को इंग्लिश में Property या एसेट कहा जाता है। Property या एसेट। Property की स्पेलिंग होती है P R O P R T Y property, A double S E T S assets. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि परिवार ने एक नई संपत्ति में निवेश करने का फैसला किया तो आप कह सकते हैं the family decided to invest in a new property. The family decided to invest in a new property. या अगर आप ये कहना चाहें कि कंपनी की संपत्ति में भौतिक और बौद्धिक दोनों संपत्तियां शामिल हैं तो आप कह सकते हैं the company's assets include both physical and intellectual properties. The company's assets include both physical and intellectual properties.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।